इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Clamchek Forte Dry Syrup एक एंटीबायोटिक दवा है जो कान, नाक, गले, छाती, फेफड़े, दांत, त्वचा और मूत्रमार्ग के बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण का इलाज करने में मदद करती है। यह अन्य चिकित्साओं के प्रति प्रतिरोधी बैक्टीरिया को मारने में सक्षम है और इस प्रकार ट्यूबरक्लोसिस के इलाज में भी मदद करता है जो अन्य उपचारों के लिए प्रतिरोधक है। आप अपने बच्चे को भोजन के साथ या भोजन के बिना Clamchek Forte Dry Syrup दे सकते हैं। इसे भोजन के साथ देना बेहतर होता है क्योंकि इससे अवशोषण बढ़ता है और पेट में गड़बड़ी होने का खतरा कम होता है। डॉक्टर इसे दिन में दो से तीन बार देने की सलाह दे सकता है। दवा की खुराक इन्फेक्शन के प्रकार, उसकी गंभीरता और बच्चे की उम्र और शरीर के वजन पर निर्भर करती है, इसलिए दी गई खुराक को तय समय पर और बताई गई सलाह के अनुसार ही लें। यदि आपका बच्चा दवा के सेवन के तीस मिनटों के भीतर उल्टी कर देता है तो बच्चे को पहले शांत होने दें और फिर उसे वही खुराक दें। अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो डबल Dose ना लें। Clamchek Forte Dry Syrup के कारण उल्टी, डायरिया यानी कि दस्त, मिचली आना, पेट में दर्द और एलर्जी हो सकते हैं। ये साइड इफ़ेक्ट अपने आप कम हो जाने चाहिए, लेकिन यदि ये प्रभाव बने रहते हैं और आपके बच्चे को परेशान करते हैं तो देर किए बिना अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्श करें। अपने बच्चे का पूरा मेडिकल इतिहास डॉक्टर के साथ शेयर करें, जिसमें एलर्जी, हृदय की समस्या, रक्त संबंधी विकार, जन्म दोष, एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन, फेफड़ों की विसंगति, गैस्ट्रोइंटेस्टिनल समस्या, त्वचा विकार, लिवर और किडनी की खराबियां शामिल है। यह जानकारी डॉक्टर को खुराक में बदलाव करने और आपके बच्चे के समग्र इलाज की योजना बनाने में मदद करेगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।